Hello guys, welcome back to our channel Nai Udaan, मैं Hashmat Saeed. उम्मीद करता हूँ गाइस आप लोग अच्छे होंगे। पिछले कई वीडियो में या फिर लाइव सेशन में आप लोगों ने लगातार ये जानना चाहा जो jamia_MILLIA_ISLAMIA में b_tech का एडमिशन कैसे हो, या फिर आप लोगों ने अगर फॉर्म डाला है तो क्या प्रोसेस है फाइनल तक पहुंचने के लिए। तो बेसिकली आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे जो jamia_MILLIA_ISLAMIA से आप b_tech कैसे कर सकते हैं। आपको पता होना चाहिए b_tech के जितने भी कॉलेजेस हैं उनमें से अभी कई मतलब अच्छे कॉलेज में jamia मिल्लिया का नाम आता है और इसमें फ़ी भी बहुत कम है। तो बेसिकली आज की इस वीडियो में हम बताएंगे आपको तो jamia_MILLIA_ISLAMIA से आप b_tech कैसे कर सकते हैं और कितना सीट है, फीस स्ट्रक्चर क्या है, सारा कुछ आज की इस वीडियो में हम, अ, डिस्कस करेंगे। तो आइए वीडियो में बने रहिए। गाइज सबसे पहले आपको पता होना चाहिए jamia_MILLIA_ISLAMIA से अगर आप b_tech करना चाहते हैं तो दो एग्जाम जामिया का, अगर आप b_tech करना चाहते हैं फिर बी, अ, BDS करना चाहते हैं या फिर B आर्क करना चाहते हैं तो आपका जो एनटीए की तरफ से एग्ज़ाम कंडक्ट किया जाता है, जैसे b_tech के लिए, B आर्क के लिए JEE Mains और BDS के लिए नीट। तो आज की बेसिकली इस वीडियो में हम बात करेंगे b_tech के बारे में। तो अगर आप jamia_MILLIA_ISLAMIA से b_tech करना चाहते हैं तो पहले आपको JEE Mains का एग्ज़ाम देना ज़रूरी है। जैसे यहाँ पे मैं आपको कुछ ओवरव्यू दिखाना चाहूँगा jamia_MILLIA_ISLAMIA के लिए। जो नया session jamia_MILLIA_ISLAMIA b_tech admission process, उसके बाद conducting body jamia_MILLIA_ISLAMIA university, entrance exam JEE main, ये चीज़ है। JEE main अगर आप नहीं देते हैं तो जामिया में एडमिशन लेना मुश्किल हो जा, मुश्किल हो सकता है। तो यूनिवर्सिटी लेवल पे यहाँ पे होता है। और सीट की अगर हम बात करें तो टोटल सीट 350 सीट होता है ना, हर स्ट्रीम में लगभग 70 सीट होता है। अगर हम फी की बात करें, फी बहुत ही कम है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं एनुअली जो आपका b_tech का फी है सोलह हज़ार एक सौ पचास रुपये है, जो कि बहुत ही कम है मैं कह सकता हूँ। तो ये सारा कुछ डेट है इस साल का, जो कई बार एक्सटेंड हुआ, पोस्टपोन हुआ और फाइनली आपका एग्जाम हो भी गया और आपका रिजल्ट 15 तारीख को JEE Mains का आ भी गया है। तो कैसे आपको एडमिशन का प्रोसेस कंप्लीट करना है वो बताने से पहले मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगा जो एलिजिबिलिटी क्या है। तो एलिजिबिलिटी आपको पता है, जो आप प्लस टू एटलीस्ट 55 मार्क्स से क्वालिफाई करें और आपका जो मेन सब्जेक्ट है उसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स होना ज़रूरी है। इन तीनों सब्जेक्ट का होना आपका ज़रूरी है। उसके अगर इसके अलावा कोई भी सब्जेक्ट आपका होता है तो आप JEE Mains के लिए ऐसे भी एलिजिबल नहीं होंगे। एज क्राइटेरिया आपका रखा है 17 साल से कम नहीं होना चाहिए, ऊपर का मेंशन नहीं किया है। और इस साल का और भी कुछ हम देख लेते हैं, खास जानकारी क्या क्या है। गाइस अगर हम jamia_MILLIA_ISLAMIA की रिजर्वेशन की बात करें तो जामिया जैसे आपको पता है ये माइनॉरिटी यूनिवर्सिटी है, यहाँ पे सीट रिजर्व होता है। तो यहाँ पे मुस्लिम माइनॉरिटी की अगर हम बात करें तो मुस्लिम माइनॉरिटी के लिए 30% सीट रिजर्व होता है, 10% मुस्लिम वुमेन के लिए है और 10% बैकवर्ड क्लास के लिए होता है। अगर आप ओबीसी से आते हैं, एससी से, एसटी से आते हैं तो उसके लिए आपका 10 परसेंट रिजर्वेशन है। उसके बाद अगर हम पर्सन विद डिसेबिलिटीज की बात करें तो पाँच परसेंट उसको भी मिलता है। और JAMIA अगर आप इंटरनल हैं, JAMIA से आपने प्लस टू किया है तो आपको पाँच परसेंट उसका भी मिलेगा JAMIA की तरफ से। कश्मीरी माइग्रेंट है तो पाँच परसेंट है। और अगर आप जम्मू एंड कश्मीर की तरफ से हैं तो उसमें ओनली टू सिर्फ रिजर्व होता है, उसमें परसेंटेज का कुछ नहीं आता है। तो गाइस ये था आपका रिजर्वेशन। अब रिजर्वेशन के बाद कैसे कैसे फॉर्म डालना है वो तो स्टेप बाय स्टेप आपको पता है, तो उसके बारे में हम ज्यादा बात नहीं करेंगे। अब हम डायरेक्ट आते हैं सीट के बारे में। जैसे मैंने आपको बताया तो टोटल सीट 350 है। ऐसे हर स्ट्रीम में आप देख सकते हैं यहाँ पे सीट। सिविल इंजीनियरिंग के लिए 70 सीट है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए 70 सीट है, कंप्यूटर इंजीनियरिंग के लिए 70 सीट है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के लिए 70 सीट है और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग के लिए 70 सीट। हर स्ट्रीम में 70-70 सीट है। तो अगर आपने इस साल JEE Mains का एग्जाम दिया और आपका रिजल्ट आ गया है तो अब JAMIA की तरफ से पहली बात मेरिट लिस्ट निकलेगी, उसके बाद Counselling होगा। तो मेरिट और Counselling की बात करें, JAMIA सबसे पहले आपका कट ऑफ लिस्ट निकाल, कट ऑफ लिस्ट निकालेगी अपना, उसके बाद आपका जो कुछ भी मेरिट प्रोसेस है वो कंप्लीट करवाया जाएगा। जब आपका सारा डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट वगैरह करवाया जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा, जैसे आप, आप देख सकते हैं मेंशन किया हुआ है। गाइस जब मेरिट लिस्ट निकलेगा तो मेरिट लिस्ट निकलने के बाद जो कुछ भी प्रोसेस है यहाँ पे आप देख सकते हैं उसको मेंशन किया हुआ है। उसके बाद Counselling, Counselling का आएगा। जब Counselling का समय आएगा तो आपको पता होना चाहिए, जब आपको घबराने की कोई बात नहीं है। जैसे आप देख सकते हैं candidate selected in the merit list will be informed by the authorities through mail about their selection for jamia MILLIA ISLAMIA B tech admission. जब आपका मेरिट लिस्ट कंप्लीट हो जाएगा तो Counselling के लिए आपका मेल पे मैसेज किया जाएगा। तो ये इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ना ही घबराने की कोई बात है। तो गाइज जब आप b_tech के लिए JAMIA में प्रोसेस अपना कंप्लीट करवाएँगे तो डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या चाहिए वो चीज़ आपके लिए जानना जरूरी है। कई बार ऐसा होता है आप प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स नहीं दे पाते हैं तो जिसकी वजह से आप एडमिशन लेने से चूक जाते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे मेंशन किया हुआ क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए। तो सबसे पहले जो आपको मेंशन किया हुआ है JEE मेन का जो एडमिट कार्ड है, इस साल आपने अगर एंट्रेंस दिया है तो एडमिट कार्ड का फोटोकॉपी या फिर एडमिट कार्ड लेंगे। उसके बाद जो आपका रिजल्ट आया स्कोर कार्ड, तो स्कोर कार्ड का फोटोकॉपी लेंगे आप। उसके बाद प्लस टू का आपका मार्कशीट, मार्कशीट लेंगे तो मार्कशीट आप ओरिजिनल ले लेंगे, साथ में फोटोकॉपी लेंगे छाया पत्र, तो दोनों आपके लिए बेटर होगा। एज प्रूफ की बात किया है तो एज प्रूफ में आप बर्थ सर्टिफिकेट भी ले सकते हैं या फिर आपका प्लस टू का सॉरी टेंथ का जो है सर्टिफिकेट का भी ऑप्शन दे रखा है। उसके बाद certificate of proof for reserve categories, अगर आप किसी स्पेशल कैटेगरी से आते हैं, ओबीसी से आते हैं, एसटी से आते हैं, मुस्लिम माइनॉरिटी से आते हैं, तो आपका एक प्रूफ बनता है। अगर हम बिहार की बात करें तो बिहार में, यूपी में ब्लॉक लेवल पे बनता है, तो ये आपके पास प्रूफ होना जरूरी है। उसी तरीके से कैरेक्टर सर्टिफिकेट, तो आपने जहाँ से प्लस टू किया है, जैसे यहाँ पे मेंशन किया हो from the institute last attended, आपने जो जहाँ से अपना लास्ट कोर्स कंप्लीट किया प्लस टू का, वहाँ से आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट मिल जाएगा।
उसी तरीके से माइग्रेशन सर्टिफिकेट जिसे आप एचएलसी कहते हैं, वो उसका भी होना ज़रूरी है और वो भी आपको स्कूल से ही मिलेगा। उसके बाद certificate blood group, blood group का सर्टिफिकेट आप लाएंगे तो ब्लड ग्रुप में एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा, जो आप जब ब्लड ग्रुप निकलवाएंगे तो किसी एमबीबीएस का सिग्नेचर होना ज़रूरी है। jamia_MILLIA_ISLAMIA कई बार आपको थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं दिक्कत करेगा अगर आपके पास एमबीबीएस डॉक्टर का सिग्नेचर नहीं हो आपके ब्लड ग्रुप में, तो ब्लड ग्रुप का फोटोकॉपी आप जरूर लेंगे। उसके बाद प्रूफ ऑफ परमानेंट एड्रेस, आप जहाँ के रहने वाले हैं उसका प्रूफ। बाकी कोई भी अगर जानकारी आप चाहते हैं तो JAMIA का ऑफिशियल वेबसाइट में जा सकते हैं, ये मेल आईडी दिया हुआ है, फिर हेल्पलाइन नंबर दिया हुआ है, तो ऑफिशियल टाइम में आप हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके भी जान सकते हैं। ये सारा कुछ पूरा एड्रेस मेंशन किया हुआ आपको यहाँ पे। तो गाइज ये तो मोटी-मोटी जानकारी थी। अब हम देख लेते हैं जो इस साल का कट ऑफ कितना जा सकता है। तो उसके लिए पहले हम पिछले साल का कट ऑफ देखेंगे। तो मैं यहाँ पे देख लेता हूँ 2019 के कट ऑफ। तो गाइज ये रहा हमारे पास 2019 का कट ऑफ लिस्ट। जैसे आप देख सकते हैं जनरल के लिए है, मुस्लिम के लिए, मुस्लिम यहाँ पे ये साइड में जो है वो कैटेगरी को मेंशन किया और आगे आपका रैंक मेंशन किया हुआ है यहाँ पे, जैसे आप देख सकते हैं ये फर्स्ट लिस्ट है। तो सीएसई के लिए, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए, इलेक्ट्रिकल के लिए, मैकेनिकल के लिए, सिविल के लिए आप रैंक देख सकते हैं, किसी का हाई है, किसी का लो है, तो उसके अकॉर्डिंग कट ऑफ बनता है। और आपको बता दें jamia_MILLIA_ISLAMIA में first list, second list, third list, fourth list, sixth list, seven, eight list तक निकलते रहता है। तो आपको घबराने की कोई बात नहीं है, बस सिंपली आपको JAMIA के साइट पे जाके आपका लिस्ट चेक करते रहना है। कैसे चेक करना है वो भी आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा। आप अपना रैंक चेक करना चाहते हैं तो JAMIA के साइट पे जाकर आपका प्रीवियस ईयर का रैंक देख सकते हैं। तो चलिए आइए मैं आपका दिखाता हूं अब कैसे आपको चेक करना है। सिंपली आप जाएंगे JAMIA का ऑफिशियल वेबसाइट जो है उसमें, जैसे डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट मैं आपको करके एक बार दिखा देता हूं। जैसे यहाँ पे जाएंगे आप, जैसे देख सकते हैं W W dot J M I C O E dot in पर यहाँ पे क्लिक करेंगे आप, इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो jamia_MILLIA_ISLAMIA में क्लिक करेंगे, करने के बाद इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो पेज स्क्रॉल करेंगे आप जब, तो यहाँ पे लेफ्ट साइड में एडमिशन रिजल्ट 2021-22, इस पे क्लिक करेंगे सिंपली। उसके बाद टाइप कोर्स, टाइप कोर्स में करने के बाद आपका b_tech का है, बी आर्क का है, यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। कोर्स नेम, कोर्स नेम में आप b_tech का चेक करना है तो b_tech का देख लेंगे। उसके बाद आप कैप्चा फिल कर लेंगे। चलिए मैं थोड़ा इजी कैप्चा ले लेता हूँ, अब कैप्चा जल्दी से मैं फिल कर लेता हूँ। चलिए मैंने कैप्चा फिल कर लिया, उसके बाद सर्च करेंगे। तो सर्च मैंने किया तो अभी चूंकि आया ही नहीं JAMIA की तरफ से कट ऑफ लिस्ट, तो यहाँ पे खाली है। जब कट ऑफ लिस्ट आपका आएगा तो यहाँ पे ही शो करेगा। तो सिंपली आपको करना क्या है, यहीं से ही चेक करते रहना है। यहाँ से आप चेक करेंगे तो आपका जो हो सके फर्स्ट लिस्ट में आपका ना आए तो सेकंड में आएगा, थर्ड में आएगा, फोर्थ में आएगा, तो लास्ट लिस्ट तक आपका चेक करते रहना है, क्योंकि सीट यहाँ पे ज़्यादा नहीं है, सिर्फ 70-70 हर स्ट्रीम में सीट है। तो मुमकिन हो फर्स्ट लिस्ट में आपका ना आए, सेकंड में या फिर थर्ड में या फिर फोर्थ में आपका जरूर आएगा। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको jamia_MILLIA_ISLAMIA में b_tech एडमिशन लेने के लिए काफ़ी हेल्प मिला। अगर हेल्प मिले तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और शेयर जरूर करें, ताकि आपके साथ साथ और भी जो लोग ज़रूरतमंद है उस तक आप ये सारी जान, अ, इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए। अगर लगता है वीडियो से आपको हेल्प कर पाता हूं तो आप हमारे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। Thank you so much.